आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। 18 साल से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों पर निःशुल्क राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवा श्रोताओं से हमारा आग्रह है कि कोविड रोधी टीका लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। कोविड स्वास्थ्य के लिए खतरा बना हुआ है, ऐसे में एहतियाती उपायों के पालन में कोताही न बरतें। जब तक जरूरी न हो घरों से बाहर न निकलें और तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें और बार बार हाथ धोएँ तथा साफ सफाई रखें और टीका जरूर लगवाएँ। कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच। अब बुलेटिन के मुख्य समाचार। बाढ़ प्रभावित जिलों में प्राथमिकता के साथ भोजन, पेयजल और दवाइयों की व्यवस्था की जाए, मुख्यमंत्री ने दिए निर्देश। प्रधानमंत्री आज किसान सम्मान निधि योजना की अगली किस्त जारी करेंगे। नौ करोड़ पचहत्तर लाख से अधिक किसानों को मिलेगा लाभ। प्रदेश विधानसभा का मानसून सत्र आज से और सादे समारोह के साथ टोक्यो ओलंपिक का हुआ समापन। अमेरिका उनतालीस स्वर्ण पदकों के साथ पहले, चीन दूसरे और जापान तीसरे स्थान पर रहा। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश के जिन जिलों में बाढ़ ने नुकसान पहुँचाया है, वहाँ जल्द से जल्द सभी व्यवस्थाएँ दुरुस्त बनाने का कार्य किया जा रहा है। कल बाढ़ प्रभावित जिलों के प्रशासनिक अधिकारियों और क्राइसिस मैनेजमेंट टीम के सदस्यों के साथ वर्चुअली चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए कि सबसे पहले प्रभावितों को भोजन के पैकेट, आटा और पेयजल उपलब्ध करवाने का काम किया जाए। प्रभावित परिवारों को जरूरत के अनुसार दवाइयाँ आदि भी प्रदान की जाए। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने श्योपुर, अशोकनगर, शिवपुरी, दतिया, मुरैना, भिंड, गुना और ग्वालियर जिला प्रशासन से संवाद कर राहत कार्यों की जानकारी प्राप्त की। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर भी बैठक में वर्चुअली शामिल हुए। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की अगली किस्त जारी करेंगे। नौ करोड़ पचहत्तर लाख से अधिक लाभार्थी किसान परिवारों को साढ़े उन्नीस हजार करोड़ से अधिक की राशि अंतरित की जाएगी। एक ट्वीट में श्री मोदी ने कहा कि सरकार देश के मेहनतकश किसानों के जीवन को और आसान बनाने के लिए लगातार काम कर रही है। हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री लोगों को संबोधित करेंगे और लाभार्थी किसानों से बातचीत भी करेंगे।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की एक उच्च स्तरीय खुली चर्चा की अध्यक्षता करेंगे। बैठक समुद्री सुरक्षा में वृद्धि अंतर्राष्ट्रीय सहयोग विषय पर केंद्रित रहेगी। चर्चा में समुद्री अपराध और असुरक्षा का प्रभावी ढंग से मुकाबला करने और समुद्री क्षेत्र में समन्वय मजबूत करने के तरीकों पर विचार विमर्श किया जाएगा। इस संवाद में कई राष्ट्राध्यक्ष और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और प्रमुख क्षेत्रीय संगठनों के प्रतिनिधि भाग लेंगे। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की वेबसाइट पर इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा। केंद्र सरकार ने कहा है कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अभी तक बावन करोड़ सैंतीस लाख से अधिक कोविड टीके उपलब्ध कराए जा चुके हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और निजी अस्पतालों के पास फिलहाल दो करोड़ बयालीस लाख कोविड टीके मौजूद हैं। मंत्रालय ने कहा कि लगभग नौ लाख टीके भेजने की प्रक्रिया में हैं। कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का नया अभियान इस साल 21 जून को शुरू किया गया था। टीकाकरण अभियान को तेजी देने के लिए कोविड टीकों की उपलब्धता बढ़ाई गई है। केंद्र सरकार टीकाकरण के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को निःशुल्क कोविड टीके उपलब्ध करा रही है।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। राज्य विधानसभा का मानसून सत्र आज से शुरू हो रहा है। सत्र 12 अगस्त तक चलेगा। विधानसभा अध्यक्ष ने सत्र के सुचारू संचालन के लिए कल सर्वदलीय बैठक बुलाई, जिसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और नेता प्रतिपक्ष कमलनाथ मौजूद रहे। विधानसभा के प्रमुख सचिव ने बताया कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए विधानसभा अध्यक्ष द्वारा निर्देश दिए गए हैं कि सचिवालय परिसर में आगंतुक सामूहिक रूप से एकत्र न हों और मास्क लगाकर ही परिसर में प्रवेश करें। सादे समारोह के साथ कल जापान के टोक्यो ओलंपिक खेल समाप्त हो गए। सत्रह दिनों तक चले खेलों के इस महाकुंभ का समापन समारोह टोक्यो के नेशनल स्टेडियम में आयोजित किया गया। समारोह में सबसे पहले जापान के ध्वज को स्टेडियम में लाया गया और जापान का राष्ट्रगान गाया गया। परेड में सबसे पहले जापान के खिलाड़ियों ने प्रवेश किया। भारत की ओर से कांस्य पदक विजेता पहलवान बजरंग पुनिया भारत के ध्वजवाहक रहे। भारतीय खिलाड़ियों ने इस ओलंपिक में अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। भारत की ओर से एकमात्र स्वर्ण पदक भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने हासिल किया, जबकि मीराबाई चानू और रवि दहिया ने रजत और पीवी सिंधु, लवलीना बोरगोहेन, बजरंग पुनिया और भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कांस्य पदक अपने नाम किया। पदक तालिका में अमेरिका उनतालीस स्वर्ण के साथ कुल 113 पदक लेकर पहले, चीन 38 स्वर्ण के साथ कुल अट्ठासी पदकों के साथ दूसरे और मेजबान जापान 27 स्वर्ण लेकर तीसरे स्थान पर रहा। भारत एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य सहित कुल सात पदक जीतकर अड़तालीसवें स्थान पर रहा। अब बात करेंगे मौसम की। प्रदेश में पिछले दस दिनों से हो रही मानसूनी वर्षा का प्रभाव अब कमजोर हो गया है। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार मानसून का सिस्टम कमजोर पड़ने और उसके उत्तर भारत की ओर जाने के कारण राज्य में वर्षा से राहत मिली है, लेकिन वातावरण में मौजूद नमी के चलते प्रदेश के कई जिलों में तेज बारिश हो सकती है। रीवा, शहडोल संभागों में कई स्थानों पर, वहीं गुना, शिवपुरी, अशोकनगर, दतिया, धार, उज्जैन, राजगढ़, विदिशा, सीहोर, रायसेन, श्योपुरकला, भिंड जिलों में कहीं कहीं भारी वर्षा हो सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार बंगाल की खाड़ी में कोई नया सिस्टम नहीं बनने के कारण प्रदेश में मानसून की गतिविधियां सामान्य रहने की उम्मीद है। समाचारों में अब कुछ खबरें संक्षेप में। उच्च शिक्षा विभाग कोरोना काल में परीक्षा देने से वंचित रह गए विद्यार्थियों को एक और अवसर देगा। अगस्त के अंतिम सप्ताह में उनके लिए विशेष परीक्षा आयोजित की जाएगी। आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने नईदिल्ली के अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान में विश्व का पहला आयुर्वेदिक बायो बैंक स्थापित करने के लिए हर संभव मदद का आश्वासन दिया है। आज श्रावण महीने का तीसरा सोमवार है। इस अवसर पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु शिव मंदिरों में विशेष पूजा अर्चना करेंगे। आज श्रावण सोमवार के अवसर पर उज्जैन में भगवान महाकालेश्वर की तीसरी शाही सवारी निकलेगी। सवारी मार्ग पर प्रतिबंधात्मक आदेश लागू किए गए हैं। टोक्यो ओलंपिक में अपने शानदार प्रदर्शन के कारण भारतीय पुरुष हॉकी टीम विश्व में तीसरे नंबर पर पहुंच गई है। और नॉटिंघम में भारत और मेजबान इंग्लैंड के बीच पहले क्रिकेट टेस्ट मैच में भारत को एक सौ सत्तावन रन की जरूरत है। वर्षा के कारण आज अंतिम दिन का खेल शुरू नहीं हो सका। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। बाढ़ प्रभावित जिलों में प्राथमिकता के साथ भोजन, पेयजल और दवाइयों की व्यवस्था की जाए, मुख्यमंत्री ने दिए निर्देश। प्रधानमंत्री आज किसान सम्मान निधि योजना की अगली किस्त जारी करेंगे। नौ करोड़ पचहत्तर लाख से अधिक किसानों को मिलेगा लाभ। प्रदेश विधानसभा का मानसून सत्र आज से और सादे समारोह के साथ टोक्यो ओलंपिक का हुआ समापन। अमेरिका उनतालीस स्वर्ण पदकों के साथ पहले, चीन दूसरे और जापान तीसरे स्थान पर रहा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।